इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर जामिया इस्लाम में 2024 में एडमिशन लेना चाहते हैं, आज हम इस वीडियो में जामिया की ओर से कई सारे अपडेट आए हुए हैं, चाहे वो रिजल्ट्स को लेकर और जो आपके डाउट्स हैं, इस वीडियो में हम आपको कम्प्लीटली एक फाइनल सोल्यूशन देंगे। आपको सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और आपको सर्च कर लेना है JMICOE। जैसे ही सर्च करेंगे इस टाइप का डिटेल आ जाएगा जो मुझे दिख रहा है। एक तो सबसे पहले यह है कि अगर आपका जामिया में एडमिशन नहीं हो पाया है 2024 में, तो आप जो है डिस्टेंस मोड के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि डिस्टेंस मोड के लिए कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको नहीं मिल पाएगा। जैसे अगर डिस्टेंस मोड के थ्रू एडमिशन लेते हैं तो पहले आपको हॉस्टल नहीं मिलेगा जामिया का, दूसरा आपको कैंपस का फैसिलिटी नहीं मिलेगा। कैंपस में यानी कि आपका हॉस्टल्स हो गया या लाइब्रेरी हो गया या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो गया, ये सब फैसिलिटी नहीं मिलता है किन लोगों को जो डिस्टेंस मोड के स्टूडेंट होते हैं। बस ये है कि जामिया से आपका डिग्री हो जाता है और एक डिस्टेंस मोड का डिग्री एक होता है, तो आप अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसके फॉर्म आए हुए थे, डेट क्लोज भी हो चुका था, लेकिन अगेन इन्होंने जो है डेट को फिर से एक्सटेंड कर दिया है। तो आप अगर चेक करना चाहते हैं अभी के लिए तो आपको इस वाला टॉप पे देख सकते हैं, नोटिफिकेशन स्क्रॉल हो रहा है, आप नोटिस करेंगे नोटिस फॉर लास्ट डेट ये लिखा हुआ रहा है, नहीं देख लिया यहाँ पे। तो अभी हम क्या करते हैं, इस नोटिफिकेशन को ओपन करते हैं। यहाँ पे ये रहा notice for extension in the last date के नाम से है। अभी इसको ओपन करते हैं और देखिए क्या कहा जा रहा है, notice for extension in last date of admission centre for distance and online education for the session 24/5। Important ये है कि लास्ट टाइम इनका जो फॉर्म अप्लाई करने का जो लास्ट डेट था वो था आपका 7 सितंबर, बट अब इसको बढ़ा करके इस डेट को बढ़ा करके जो इन्होंने जो है 22 सितंबर कर दिया गया है। 22 सितंबर तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, याद रखिएगा। एक्सेप्ट MBA का फॉर्म फिल होना क्लोज हो चुका है, लेकिन इसके अलावा BA के अंदर जो कोर्स है या MA के अंदर जो कोर्स है या सर्टिफिकेट कोर्स हो गया या PG diploma course हो गया, डिप्लोमा कोर्स हो गया, इन सब के फॉर्म अभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एक तो मैंने ये आपको बता दिया। अब आप डिटेल कैसे जानेंगे कि कौन कौन सा कोर्स है जामिया में। सिंपल जामिया में BA general है, BA BCom है और इसके अलावा फिर मास्टर्स के कोर्स हैं। डिटेल जानने के लिए आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि आप इसी साइट्स पे आएंगे तो देखिए ये आपको यहाँ पे दिख रहा हो क्या, centre for distance and online education, ये हो गया इसका गाइड यानी प्रोस्पेक्टस कह लीजिए। इसी के जस्ट नीचे ये लिंक है, इसी लिंक के थ्रू आपके फॉर्म अप्लाई होंगे। मतलब अगर आप जामिया में डिस्टेंस मोड के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको इसी लिंक के थ्रू फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। तो पहले फॉर्म वाला लिंक पे चले जाते हैं, जैसे क्लिक किया इस टाइप का डिटेल आ जाएगा। यहाँ पे अगर आप नए स्टूडेंट हैं यानी पहली बार अप्लाई करना चाह रहे हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे। इस पर क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे अभी भी रजिस्ट्रेशन क्लोज दिखा रहा है, एक सेकेंड, यानी इन्होंने जो है रजिस्ट्रेशन को अभी सही से ओपन नहीं किया है। एक मैं बता दूं कि इन्होंने जो नोटिफिकेशन निकाले हैं उसमें इन्होंने एक स्पेसिफिक टाइम लिमिट दिया है, मतलब कि जो बच्चे फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं उनको 17 सितंबर से, याद रखिए 17 सितंबर से 22 सितंबर तक फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो इसी वजह से अगर हम न्यू रजिस्ट्रेशन पर जा रहे हैं तो क्लोज दिखा रहा है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं, देखिए क्लोज दिखा रहा है, क्यों? क्योंकि अभी भी क्लोज है। ये 17 सितंबर को ओपन होगा और 22 तक आप अप्लाई कर सकेंगे। तो जो स्टूडेंट नहीं फिल किए वो फिल कर सकते हैं।
ये डिस्टेंस मोड के बारे में बता दिया। हाँ, MBA का जो है इनका एंट्रेंस होना है, तो उसको लेकर मैं बता दूं आपको कि MBA का जो एंट्रेंस होगा वो 22 सितंबर को ही होगा। इन्होंने अनाउंस कर दिया नोटिफिकेशन के थ्रू। मैं नोटिफिकेशन ऑलरेडी इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर डाला है, आप वहाँ से या टेलीग्राम पे भी जाकर देख सकते हैं। तो मैं फिर से रिमाइंड कर दूँ, MBA का जो एंट्रेंस होना है डिस्टेंस मोड वालों का, उनका 22 सितंबर को ही होगा। लेकिन जो स्टूडेंट BA करना चाहते हैं जामिया से, या MA करना चाहते हैं, या सर्टिफिकेट कोर्स, इन सब का फॉर्म अप्लाई करने का जो डेट दिया है 17 सितंबर से 22 सितंबर तक। ये फॉर्म के बारे में डिटेल बता दिया। बाकी जो मैं बता दिया हूँ कि कुछ ऐसे चीज़ें जो नहीं मिलता है, तो इन सबको ध्यान रखते हुए ही एडमिशन लीजिएगा। ऐसे नहीं कि आँख बंद करके एडमिशन लेंगे बाद में, वरना बाद में आपको ही प्रॉब्लम होगा, दिक्कत होगा। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। चलिए बैक टू बैक अब साइट्स पर आते हैं। देखिए, आपको पता है कि जामिया के अंदर अभी एडमिशन प्रोसेस ऑनगोइंग है, चल रहे हैं। कई ऐसे कोर्स हैं जहाँ पे सीट्स फुल हो गए हैं या होने वाले हैं। कुछ ऐसे भी कोर्स हैं जिसमें सीट्स अभी फुल नहीं हुए। लेकिन जैसे कि आपको पता है कि जामिया कोर्स है जो CUET का एडमिशन होना था उसका सेकंड लिस्ट आ चुका है। और इसके बाद आप कहेंगे कि थर्ड लिस्ट कब आएगा, तो भी हम इन शॉर्ट बताते हैं। अभी यूनिवर्सिटी एडमिशन रिजल्ट्स पे जाएंगे, यहाँ पे बैचलर सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पे जिस कोर्स का आप चेक करना चाहते हैं वो कोर्स सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे ये जो कैप्चा है ये कैप्चा टाइप करेंगे। याद रखिए ये जो कैप्चा है ये स्मॉल लेटर में, तो अभी हम ये कैप्चा टाइप कर देते हैं। एक सेकंड में कैप्चा ही चेंज कर देता हूँ, थोड़ा सा आसान हो। तो ये रहा, अब स्मॉल लेटर में कैप्चा है। और अब इसके बाद जो है से यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन है, देख सकते हैं। अभी सर्च बार पे जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा, सेकंड लिस्ट दिखा रहा है, यानी कि 12 का आया था। और अब अगला जो देखिए एडमिशन का डेट है, मैंने आपको बोला था कि पहला लिस्ट जैसे एडमिशन होगा उसके बाद सेकंड लिस्ट आ जाएगा। तो सेकंड लिस्ट का एडमिशन का डेट देखिए कब दिया गया है। अब इसके बाद आप कहेंगे थर्ड लिस्ट कब आएगा, तो 19 सितंबर तक तो चल ही रहा है। मे बी शायद थर्ड लिस्ट ना आए, मे बी एक मैं बता देता हूँ शायद थर्ड लिस्ट ना आए, लेकिन ऐसा हो सकता है कि थर्ड लिस्ट में भी अगर आना हो तो 19 यानी कि 20 से 21 के बीच में आपका थर्ड लिस्ट आ जाएगा। वरना ऐसा भी हो सकता है कि जैसे ही इसका एडमिशन डन होगा इसी के नेक्स्ट डे ही स्पॉट एडमिशन का नोटिफिकेशन आ सकता है। मतलब फास्ट एडमिशन कंप्लीट कराने के लिए स्पॉट नोटिफिकेशन आ सकते हैं। बाकी इनका अभी टाइम है। और देखिए इस बार का कट ऑफ हालांकि BSc biotech में जनरल वालों का ही वेटिंग क्लियर नहीं हो पा रहा है, मतलब देख लीजिए 200 में 200 अभी भी गया हुआ मुस्लिम का, तो ज़्यादा कट ऑफ का डिफरेंसेस नहीं जा पाएगा मेरे समझ से। बाकी अभी भी काफ़ी सारे बच्चों ने एडमिशन नहीं लिया, इससे पता चलता है। तो और भी एक लिस्ट तो कंफर्म है क्या आएगा जामिया के अंदर जितने भी CUET course हैं। तो रिजल्ट्स के बारे में बता दिया। अब आप सबको बता दें कि जो भी कैंडिडेट्स अभी एडमिशन ले रहे हैं जामिया में, वो सभी जामिया का फॉर्म तो फिर एडमिशन ले ही रहे हैं, लेकिन एडमिशन लेते ही डिपार्टमेंट से आप क्या लीजिएगा, डिपार्टमेंट से स्टूडेंट आईडी नंबर लीजिएगा, क्योंकि उसी आईडी नंबर से आपके हॉस्टल फॉर्म अप्लाई होंगे। और जामिया के हॉस्टल फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है, जिसका फॉर्म अप्लाई करने का लास्ट डेट जो है 30 सितंबर है। तो इस बात का ध्यान में रखते हुए अपने डिपार्टमेंट से आईडी नंबर ले लीजिएगा। आईडी नंबर और ईमेल आईडी से ही आपके हॉस्टल्स के फॉर्म अप्लाई होंगे।
तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। एंड नेक्स्ट बात करें हॉस्टल फॉर्म कहाँ से अप्लाई होगा, तो आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे पहले माई जामिया पोर्टल पे जाना है, सर्च करना है माई जामिया पोर्टल, सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद इस टाइप का डिटेल आएगा। टॉप पे ये लिंक आ रहा है, देख सकते हैं, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे इस टाइप का डिटेल आ जाएगा। इसके बाद आप नए कैंडिडेट्स हैं, आपको फॉरवर्ड पासवर्ड पे जाना है, जो भी नए एस्पिरेंट है पहली बार आएंगे तो इस यहाँ पे जाने के बाद पहले इस वाले सेक्शन पे जाएंगे और यहाँ पे पहले क्या सेलेक्ट करेंगे, अगर आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद अपना स्टूडेंट आईडी नंबर जो मैंने बोला था कि डिपार्टमेंट से मांग लीजिएगा, वो स्टूडेंट आईडी नंबर यहाँ पे टाइप करना होगा। यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी जो जामिया के फॉर्म में यूज़ की है। इसके बाद ये कैप्चा है 925 यानी 45 हो जाएगा। सबमिट बार पे क्लिक करेंगे तो आपके आईडी पे मतलब आपको यहाँ पे शो करेगा कि आपके ईमेल जो आपने ईमेल अप्लाई किया उस ईमेल पे ईमेल आईडी भी गया हुआ है और पासवर्ड भी गया हुआ है। मतलब ऐसा नहीं समझिए फिर से, मतलब आपके पास ईमेल जाएगा उस पर आईडी भी होगा और पासवर्ड भी दोनों होगा। तो फिर अगेन फिर जब ये करने के बाद जब आप जाएंगे मतलब अपने मेल चेक करेंगे, वहाँ पे आईडी पासवर्ड होगा। चेक करते ही आप क्या करेंगे, क्लिक है टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको अपना आईडी यानी स्टूडेंट आईडी नंबर और पासवर्ड भी सेम ही होता है। जब स्टार्टिंग में पहली बार जब आप अप्लाई करते हैं ना तो आईडी पासवर्ड सेम होता है, तो पासवर्ड टाइप करेंगे। इसके बाद ये कैप्चा डालने के बाद सबमिट करेंगे। तो फिर आपसे अगेन कहेगा कि एक बार अगेन ईमेल आईडी टाइप करिए, स्टूडेंट आईडी टाइप करिए और पासवर्ड बनाइए, नया पासवर्ड बनाए कहेगा। जैसे ही पासवर्ड बनाएंगे फिर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही आपके पास हॉस्टल फॉर्म अप्लाई करने का आइकन आ जाएगा। अगर बाई the way आप हॉस्टल फॉर्म अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं तो उस पर मैं एक वीडियो बना दूंगा ताकि आपके लिए कोई दिक्कत ना हो। ये हो गया हॉस्टल्स के बारे में हो गया। और रहा सवाल क्लासेस को लेकर, तो थोड़ा सा डिपार्टमेंट से ही पूछ लीजिएगा कि आपका क्लास कब से स्टार्ट होता है। मेरे ख्याल से एडमिशन जैसे जैसे स्टार्ट हो रहे हैं क्लासेस भी उनके स्टार्ट हो रहे हैं, तो थोड़ा सा आप देख, क्योंकि क्लास जो है जामिया में तो 1 अगस्त से ही स्टार्ट हो चुका है, लेकिन आप हैं CUET वाले तो बेहतर है कि आप तुरंत डिपार्टमेंट से पता कर लीजिएगा। बाकी कि बाकी कोर्स का जब भी रिजल्ट आता है आप एडमिशन ले लीजिए और लेते ही क्लास ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है आप कमेंट कर सकते हैं, वरना इंस्टाग्राम पे भी आप अपने क्वेरीज पूछ सकते हैं। इसके अलावा कोचिंग रिलेटेड डाउट्स वो भी पूछ सकते हैं। Thank you.